तो बच्चों, आज हम आपको शैशवावस्था में शिक्षा का स्वरूप पढ़ाएंगे कि पहले आपने पढ़ा कि हमें बच्चों के साथ कैसे ध्यान रखना है, कैसे उन्हें शिक्षित करना है। आइए आगे बढ़ते हैं, सामाजिक भावना का विकास। तो बच्चों, आज हम आपको शैशवावस्था में शिक्षा का स्वरूप पढ़ाएंगे कि पहले आपने पढ़ा शैशवावस्था क्या है, शैशवावस्था का अर्थ, परिभाषा और विशेषताएं पढ़ा। अब आपको पढ़ाएंगे कि शैशवावस्था में हमें बालक को किस प्रकार शिक्षित करना चाहिए या शिक्षा का स्वरूप क्या होना चाहिए। तो आइए हम लोग पॉइंट वाइज देखते हैं बच्चों। तो आइए अगली जो क्लास है आपकी आज, शैशवावस्था में शिक्षा का स्वरूप। तो आइए देखिए, गुड एन एफ के अनुसार, मतलब इन्होंने अपने अनुसार कुछ बताया है कि शैशवावस्था क्या है। तो इन्होंने कहा कि बालक के पहले तीन वर्षों में, देखिए क्या कहा इन्होंने, बालक के पहले तीन वर्षों में उसके बाद के जीवन का आधा मानसिक विकास हो जाता है। यानी जो तीन वर्ष होता है बालक का, शैशवावस्था की आयु आप जानते हैं जीरो से लेकर छः वर्ष, यानी जन्म से लेकर छः वर्षों तक। और शैशवावस्था को भी विद्वानों ने दो भागों में बांटा, जीरो से लेकर तीन वर्षों तक आपका पूर्व शैशवावस्था और तीन वर्षों से छः वर्षों तक आपका क्या हो जाएगा, उत्तर शैशवावस्था। तो जो जीरो से तीन वर्ष तक की आयु है उसमें शारीरिक विकास आपने देखा तीव्र गति से होता है, मानसिक विकास तीव्र गति से होता है। तो वही गुड एन एफ भी बता रहे हैं कि बालक के पहले तीन वर्षों में, पहले तीन वर्ष यानी जीरो से तीन वर्षों तक, यानी जो आपका पूर्व शैशवावस्था है उसमें क्या होता है, देखिए उसके बाद के जीवन, जो उसके बाद का जो भी जीवन है, मतलब उसी शैशवावस्था में बता रहे हैं कि तीन वर्षों के बाद का जो तीन वर्ष है यानी छह वर्ष तक, उसका आधा तो किसमें हो जाता है, जीरो से तीन वर्ष तक ही उसका आधा विकास हो जाता है, जो आधा बचा होता है पूरे जीवन भर चलता है। तो कहा बालक के पहले तीन वर्षों में उसके बाद के जीवन का आधा मानसिक विकास हो जाता है। किसके अनुसार है, गुड एन एफ के अनुसार। आइए हम लोग जानते हैं कि इस शिक्षा क्या है और शैशवावस्था में हमें बालक को किस प्रकार शिक्षित करना चाहिए। देखिए तो इस उम्र को शैशवावस्था का सर्वोत्तम अवस्था माना गया है और इस अवस्था में बालक के शारीरिक एवं मानसिक विकास क्या होते हैं, तीव्र गति से होते हैं। इसलिए इस अवस्था में निम्न बातों पर ध्यान देना आवश्यक है। मतलब कहने का ये है कि जो शैशवावस्था होती है, कहते नहीं है कि बालक क्या होते हैं, एक कोरी कल्पना होते हैं। कोरी कल्पना मीन्स कि देखिए कोरे कागज भी कह सकते हैं। कोरा कागज कैसा होता है, बढ़िया साफ सुथरा, जैसे ही आप, आप जैसा भी लिखना चाहें, जो भी लिखना, अच्छा लिखना चाहें तो अच्छा लिख सकते हैं, और गंदी राइटिंग है आपकी तो गंदी राइटिंग में भी लिख सकते हैं, लेकिन वो पेज क्या है, वो तो स्वच्छ है ना, तो उसे जैसे आप लिखेंगे उसी अनुसार वह हो जाएगा। तो बालक भी क्या है, एक कोरी कल्पना की तरह होते हैं। तो जो शैशवावस्था है वो कोरी कल्पना ही है, हमें क्या करना है, हमें ध्यान रखना है कि बालक को इस अवस्था में हम कैसे क्या करें, बनाएं। मतलब जिस अनुसार शिक्षा देंगे, जिस अनुसार उनकी देखभाल करेंगे, जिस अनुसार उनकी परवरिश करेंगे, उसी अनुसार उनका स्वास्थ्य और मानसिक स्वास्थ्य दोनों सही होगा। तो आइए एक एक पॉइंट को हम देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट आपका है कि पालन पोषण। सबसे पहले कहते हैं ना कि पहले शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए। यदि शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा है तभी मानसिक विकास हो सकता है। जब शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा नहीं है तो हम उम्मीद नहीं कर सकते कि मानसिक स्वास्थ्य बेटर हो, क्योंकि मानसिक स्वास्थ्य तभी अच्छा हो सकता है जब आपका शरीर क्या हो, उसी के अनुसार हो, साथ दे। आप बहुत कुछ सीखना चाहते हैं लेकिन क्या आपका स्वास्थ्य आप क्या कर रहा है, साथ नहीं दे रहा है। तो सबसे पहले हमें बालक की परवरिश पर ध्यान देना चाहिए, पालन पोषण कि उनका कैसे, क्योंकि वो जो अवस्थाएं हैं जीरो से तीन वर्ष और तीन से छः भी ले सकते हैं, पूरे शैशवावस्था की हम बात कर सकते हैं। तो जो छः वर्ष की आयु है उनकी, वो बहुत ही तीव्र गति से शारीरिक विकास होता है, साथ साथ मानसिक। तो यहाँ हमें उन्हें क्या खिलाना चाहिए, कैसे उन्हें पोषण देना चाहिए, कैसे उनकी देखभाल हमें करनी चाहिए, कैसे उनकी मालिश करनी चाहिए, ये सारी बातों को ध्यान में हमें रखना चाहिए। और साथ ही साथ ऐसा नहीं है पालन पोषण मीन्स उनको किस समय हमें देना चाहिए, इस एक दिन में कितना हमें आहार देना चाहिए और कैसे पौष्टिक आहार दें कि जैसे उनका संतुलन यानी शारीरिक और मानसिक संतुलन बना रहे। तो इन बातों का हम माता पिता को विशेष ध्यान रखना चाहिए। आइए अगले पॉइंट पे चलते हैं। अगला पॉइंट पॉइंट है आपका स्वच्छ वातावरण। जैसे आप पालन पोषण की बात की कि पालन पोषण कैसा हो, आहार अच्छे मिलने चाहिए, उनकी सुख सुविधा होनी चाहिए, उनका एक समय तालिका के अनुसार भोजन देना चाहिए। इन सारी बातों को हमें ध्यान में रखना चाहिए ताकि बच्चे क्या हो, बहुत ज़्यादा ना खाना खाएं ताकि उनके शरीर के लिए नुकसानदायी हो, ना बहुत कम हो। इन सारी बातों को ध्यान में रखना, जो दे रहे हैं सुपाच्य हो और विटामिन्स और प्रोटीन से युक्त हो, ताकि उनके शारीरिक जो वृद्धि है, ग्रोथ है, वो क्या है, बहुत तीव्र गति से हो। और जब नहीं दे पाते तो ये बालक क्या होते हैं, है तो ये अवस्था विकसित की, लेकिन जब उनके अनुसार उनका पालन पोषण नहीं होता है तो वहीं पे क्या होता है, विकास उनका जो ग्रोथ है, विकास छोड़िए मानसिक विकास तो दूसरी बात है, ग्रोथ जो उनके ग्रोथ है वो रुक जाता है, धीरे धीरे होने लगता है और बालक क्या होता है, कुपोषण का शिकार हो जाता है। फिर अगला टॉपिक है स्वच्छ वातावरण। बालक के शारीरिक विकास के साथ साथ उसके मानसिक विकास भी आवश्यक है। मानसिक विकास कराने के लिए क्या है, शारीरिक विकास के साथ साथ वो पौष्टिक आहार तो पा ही रहा है, प्रोटीन विटामिन युक्त ये सारी चीज़ें, लेकिन वो हमें क्या करना चाहिए, उसके मानसिक विकास को बनाए रखने के लिए हमें उसके वातावरण को भी स्वच्छ रखना चाहिए। यानी कैसे वातावरण में हम रख रहे हैं, यदि गंदगी युक्त रखेंगे, गंदगी मीन्स ऐसा नहीं है कि सिर्फ घरेलू कूड़ा कचरा या गंदगी की बात कर रहे हैं, ऐसा इन्वायरमेंट हम दें उसको कि बच्चा, क्योंकि आपको पहले बताया ना इसकी क्या विशेषता है कि बच्चा दोहराने, बच्चे में दोहराने की प्रवृत्ति होती है और दूसरी बच्चा अनुकरण के द्वारा सीखता है, तो ये दोनों कहाँ वातावरण में ही सीखेगा। इसलिए हमें ध्यान रखना है कि उचित वातावरण हो, यानी हमारे आसपास कैसे लोग रह रहे हैं या बच्चा किस, किस लोग किस वातावरण में जा रहा है घर से निकलकर, इन चीज़ों का हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए। अगला पॉइंट है आपका स्नेहपूर्ण व्यवहार। ये माता-पिता विशेष ध्यान दें कि बच्चों के साथ आप चाहे जितने गुस्से में हो, लेकिन क्या दुर्व्यवहार न करें। माता-पिता के साथ साथ शिक्षक, क्योंकि जो आजकल प्ले ग्रुप से ही यानी ढाई साल से ही क्या है क्लासेस शुरू हो रही हैं और वो बच्चे क्या होते हैं भावनात्मक, भले ही भावनाएं विकसित नहीं हुई हैं, लेकिन वहाँ हमें ध्यान रखना है कि उन पर क्या हो व्यवहार प्रेम से सिखाने की कोशिश किया जाए। इसीलिए क्या कहा गया मारिया मॉन्टेसरी ने, मारिया मॉन्टेसरी प्ले ग्रुप यानी कि खेल विधि द्वारा, क्योंकि अनुकरण, अनुकरण द्वारा सीखते हैं बच्चे, तो अनुकरण कैसे सिखाया जाए, ऐसे नहीं कि सिर्फ बोला जाए, बल्कि करके सीखने की प्रवृत्ति हो, दोहराने की प्रवृत्ति हो, तो कैसे हम खेल के द्वारा भी उनका शारीरिक और मानसिक विकास कर सकते हैं और साथ-साथ उनको शिक्षित भी कर सकते हैं। और यहाँ टॉपिक आपका था, हम टॉपिक से अदर नहीं जाना चाहते हैं, स्नेहपूर्ण व्यवहार। क्या था? स्नेहपूर्ण व्यवहार। तो चाहे माता-पिता हो और चाहे क्या हो शिक्षक जन हो, क्योंकि पहले की जो शिक्षा होती थी वो छः साल यानी शैशवावस्था के बाद से प्रारंभ होती थी, लेकिन आज इस टॉपिक को इसलिए हम आपके सामने छेड़े हैं कि बच्चे कहीं ना कहीं आज क्या है बहुत तीव्र गति से उनका मानसिक विकास हो रहा है, बच्चे आगे बढ़ रहे हैं। तो ढाई साल से ही बच्चों को कॉलेज में डाल दिया जाए, सॉरी स्कूल में डाल दिया जाता है कि बच्चे जाएं सीखें, मतलब एक ऐसे वातावरण, लेकिन ये उचित नहीं है। फिर भी जो भी हो रहा है तो एक सुझाव देंगे कि वहाँ शिक्षक को भी क्या है, इसीलिए मनोविज्ञान रखा गया, चाहे btc हो या बीएड हो, DELED जिसका नाम DELED है एंड btc और बीएड सब में रखा गया, tet supertet सब में रखा गया। क्यों? क्योंकि अनिवार्य रूप से आप पढ़िए और जानिए कि हमें बालकों के साथ कैसे व्यवहार करना चाहिए। तो स्नेहिल हो, स्नेहिल में देखिए घर में आप हैं, आप अपने बच्चे को क्या करते हैं, स्नेह से पढ़ाने की कोशिश करते हैं ना, तो माता पिता क्या, आजकल तो बच्चे क्या होते हैं, माता पिता से ज़्यादा अधिक समय किसके साथ, शिक्षक के साथ व्यतीत कर रहे हैं। तो हमें माता पिता और शिक्षक दोनों की बातें लेके चलना है कि ये दोनों बच्चों के साथ कैसे स्नेहिल व्यवहार रखें, उनके साथ गलत व्यवहार ना करें, नहीं उसका गलत असर बच्चों पर पड़ता है और मानसिक विकास धीरे धीरे क्या होता है, वो कुंठित होता जाता है। आइए आगे चलते हैं अगले टॉपिक पर, जिज्ञासा की संतुष्टि। ये अवस्था होती है क्या, क्या, कैसे, क्यों आदि, कब, ये आदि प्रश्न क्या होते हैं? क्या, कैसे, क्यों और कब, ऐसे प्रश्न बच्चे इस आयु में, इस अवस्था में अधिक पूछते हैं, क्योंकि उनके अंदर ये जानने की उत्सुकता होती है कि क्या है। जैसे आपने कहा कि बच्चों देखो आप क्या किए, आप वीडियो दिखा रहे हैं या फिर आप चार्ट पे बनाए हैं या किसी माध्यम से आप बच्चे को जानकारी दे, जैसे छोड़ो ये सब छोड़ो, एप्पल कहते हैं ना, ए फॉर एप्पल, ये एज यही है ना, आ फॉर छोटे आ से क्या कहते हैं अमरूद, बड़े आ से आम पढ़ाते हैं ना। तो क्या करते हैं हम लोग, उसको चित्र के माध्यम से पढ़ाते हैं। तो चित्र के माध्यम से पढ़ाते हैं, बच्चा बहुत छोटा है, बहुत छोटा है यहाँ पे, तो चित्र जब देखता है तो बोलता है कि ये क्या है, मीन्स उसके अंदर उत्सुकता है, यही है जिज्ञासा, जानने की इच्छा प्रबल होती है कि क्या है। मान लो कुछ चीज़ें तो खा रहे हैं लगातार, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जैसे हमने एप्पल बोला है और आगे कुछ भी आप मैंगो ले लीजिए, गुआवा ले लीजिए, कोई भी चीज़ ले लीजिए, ये तो बच्चा संपर्क में आ जा रहा है। लेकिन वहीं पे आप क्या, आप कह दीजिए बच्चों देखिए ये एलिफेंट है। अब एलिफेंट बच्चा नहीं देखा है क्योंकि आप देख रहे हैं हमारे वातावरण में नहीं है, अभी वो एज है कि बाहर निकला भी नहीं है, तो उसके मन में आएगा अरे ये तो बहुत बड़ा है, ये है क्या? आप कहेंगे बच्चा ये तो एलिफेंट है, एलिफेंट है कहाँ रहता है, क्या करता है, क्या खाता है, मीन्स ऐसे सारे प्रश्न उसके ऐसे सवाल मन में आते हैं। तो हमें उसकी जिज्ञासा को संतुष्ट करना चाहिए ताकि बच्चे के अंदर क्या है वो संतुष्टि मिल जाए और वह उसका मन लगे दूसरे कार्यों में। नहीं, जब तक जिज्ञासा उसके अंदर बनी रहेगी, संतुष्ट नहीं होगा, तब तक दूसरे कार्यों में उसका मन नहीं लगता है। फिर अगला है अच्छी आदतों के निर्माण के अवसर, यानी बालक को क्या करना चाहिए, बालकों के साथ क्या करना चाहिए कि कुछ माताएं होती हैं ना कि छोटी-छोटी बातों को लेकर बच्चों को डांटना है, माताएं ही नहीं पुरुषों की बात कर रहे हैं, घर के अन्य मेंबर्स की बात कर रहे हैं कि वो बच्चों को क्या करते हैं, छोटी-छोटी गलतियों पे डांटते हैं। तो हमें ऐसा नहीं करना है, बच्चे गलतियां करेंगे तभी सीखेंगे और उनके अच्छे आदतों के निर्माण के लिए क्या करना चाहिए, हमें स्वयं अच्छे कार्य करना चाहिए। जब हम क्योंकि आप एक टॉपिक पहले पढ़ चुके हैं, दोहराने की प्रवृत्ति होती है और अनुकरण द्वारा सीखते हैं, इसको आप माइंड में रखिएगा कि जो शैशवावस्था होती है उसमें क्या है, बच्चे दोहरा, बच्चों में दोहराने की प्रवृत्ति होती है और क्या अनुकरण के द्वारा सीखते हैं। जब अनुकरण के द्वारा सीखते हैं तो सबसे पहले हमें अपनी आदतों को अच्छा बनाना चाहिए। हम क्या करेंगे, बच्चों के सामने जब अच्छी आदतों को करेंगे, अच्छे कार्य करेंगे तो बच्चे क्या करेंगे, हमें देख कर उस कार्य को दोहराएंगे, अनुकरण द्वारा सीखेंगे। तो उन्हें अवसर देना चाहिए। अवसर कैसे देंगे, यदि गलतियां हो सकता है एक बार गलत हो, लेकिन दोबारा क्या करेंगे, सीख जाएंगे। इसलिए अच्छी आदतों के लिए हमें बच्चों को अवसर देना चाहिए, उन्हें डांटना नहीं चाहिए। यदि एक बार डांट दिए तो कभी भी उस कार्य को करने के लिए उसके अंदर इच्छा नहीं होगी। जब इच्छा नहीं होगी तो वो कभी भी कार्य को सीख नहीं पाएगा। इसलिए अच्छी आदतों के निर्माण के लिए हमें बच्चे को अग्रसर करना चाहिए और साथ ही साथ क्या करना चाहिए, उसकी गलतियों को इग्नोर करते हुए पुनः उस कार्य के लिए अग्रसर करना चाहिए। आइए देखते हैं अगला पॉइंट है आपका व्यक्तिगत विभिन्नता पर ध्यान। यानी कभी-कभी होता है कि बच्चे बच्चे तो ठीक होते हैं, व्यक्ति का इंडिविजुअल जो डिफरेंस है, देखिए एक तो होता है लिंग के अनुसार, सेक्स लिंग के अनुसार होता है, मीन्स मेल है तो मेल में सामर्थ्य अलग होगा, फीमेल है तो फीमेल में सामर्थ्य अलग होगा। मेल है उनके अंदर सामर्थ्य अधिक है, वो फावड़ा चला सकते हैं, लेकिन फीमेल है तो वो नहीं चला सकते, उनका उनका सामर्थ्य अलग है। ये तो बातें छोड़ो, लेकिन जो यहाँ इंडिविजुअल डिफरेंस की बात हो रही है, मेल फीमेल को लेकर सेक्स की बात नहीं हो रही है, बल्कि क्या हो रही है आप समझिए। यहाँ पे यहाँ पे बात ये हो रही है कि कंपेयर करने की। एक माता है क्या होती है, किसी बच्चे को देखी कि अरे उनका बच्चा 99% लाया, तो क्या करती है, आके बच्चों को कोसने लगती है कि नहीं अरे पड़ोसी का बच्चा तो 99 पर 99% लाया, मीन्स एक परसेंट कम नहीं 100% था। तो ऐसा नहीं करना है, उनके अंदर है दृष्टि की भावना आ जाएगी, कुंठित हो जाएंगे और वो कार्य कर, जो करना भी चाहते हैं वो नहीं कर पाएंगे, क्योंकि रुचि अलग-अलग होती है और रुचियों के अनुसार क्षेत्र भी अलग-अलग उनके अंदर होता है और सामर्थ्य भी अलग होता है। कुछ बच्चे अधिक शक्तिशाली यानी उनके अंदर जो आईक्यू है बहुत तीव्र गति से क्या कर रहे हैं, विकसित हो रहे हैं, जो आईक्यू है वो अधिक है, और जो कुछ बच्चे सामान्य प्रवृत्ति के होते हैं वो उनके अंदर कम है। तो हमें ये कंपेयर कभी नहीं करना चाहिए, उनके व्यक्तिगत विभिन्नता को ध्यान में रखना चाहिए और क्षेत्र को लेकर और आईक्यू को लेकर, दोनों चीज़ों को लेकर हमें, और साथ साथ उसकी शारीरिक क्षमता, कोई बच्चा स्वस्थ है, कोई बीमारी नहीं, वो दौड़ सकता है। कुछ बच्चों में है कि ये नहीं है, वो अस्वस्थ रहते हैं, वो दौड़ नहीं सकते हैं, खेल नहीं सकते हैं। कुछ मेंटली क्या होते हैं, मानसिक रूप से विकसित होते हैं, बहुत तीव्र गति से क्या करते हैं वो मैथ साइंस सारे सब्जेक्ट को एक साथ लेके चल सकते हैं। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं सामान्य आईक्यू के होते हैं, वो प्रतिभाशाली होते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन शायद विशिष्ट बालकों, देखो प्रतिभाशाली सामान्य होते हैं, वो विशिष्ट नहीं होते हैं, लेकिन विशिष्ट वो होते हैं जो किसी क्षेत्र विशेष में विशेष होते हैं। तो अलग-अलग क्षेत्र होता है, इसलिए हमें कभी भी एक बच्चे से दूसरे बच्चे को कंपेयर नहीं करना चाहिए, यानी उसकी तुलना दूसरे बच्चों से नहीं करना चाहिए, व्यक्तिगत विभिन्नता पर ध्यान देना चाहिए। ये हमें कौन सिखाता है, शिक्षा मनोविज्ञान या सीखने की प्रक्रिया ही सिखाती है कि हमें बच्चों के साथ कैसे ध्यान रखना है, कैसे उन्हें शिक्षित करना है। आइए आगे बढ़ते हैं, सामाजिक भावना का विकास।